सबसे पहले जो वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है, ये bib cock है, short body bib cock. Bib cock एक नॉर्मल टैप्स होती है जिसमें सिंगल फ्लो का पानी आता है और ये एक नॉर्मल बाथरूम में लगाई जाती है। इसके बाद जो अगली चीज़ आती है वो आती है long body bib cock. Long body bib cock size में थोड़ा सा शॉर्ट बॉडी से बड़ी होती है। शेप और काम इन दोनों का एक जैसा होता है, बस इसमें जो ये स्पाउट की लेंथ होती है वो ज़्यादा होती है, इसलिए इसको लॉन्ग बॉडी कहा जाता है और इसको शॉर्ट बॉडी कहा जाता है। इनमें सिर्फ एक सिंगल फ्लो का पानी आता है, चाहे वो हॉट वाटर हो या कोल्ड वाटर हो। अब हम आपको दिखाते हैं पिलर कॉक। जो वाश बेसिन के ऊपर एक छोटे साइज़ की टैप लगती है इस टाइप से, इसको पिलर कॉक कहा जाता है। अभी तक जो मैंने आपको आइटम दिखाए इन सब में कॉक वर्ड यूज़ हो रहा है। कॉक वर्ड का मतलब होता है कि ये सिंगल फ्लो का होता है, इसमें या तो ठंडा पानी आएगा या गर्म पानी आएगा, ये मिक्स नहीं करेगा। तो ये पिलर कॉक हो गया। ये जो आप देख रहे हैं ये जंबो पिलर कॉक है। इन्हें जंबो पिलर कॉक इसलिए कहा गया क्योंकि इनकी हाइट काफ़ी ज़्यादा है। कई बार हमारे टेबल टॉप वाश बेसिन होते हैं, जैसे पीछे लग रहा है ये, तो इन वाश बेसिन में हमें बड़े हाइट के टैप चाहिए होते हैं, तो यहाँ पे हम लोग जंबो पिलर कॉक यूज़ करते हैं। अब आते हैं मिक्सर। मिक्सर वो होते हैं जहाँ पे हमें ठंडा और गर्म पानी मिक्स करने की फैसिलिटी मिलती है। इसमें सबसे पहले आता है सेंटर होल बेसिन मिक्सर। यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें डबल हैंडल है, दो नोब है। ये हॉट एंड कोल्ड वाटर की होती हैं। इसमें अगर हमें दोनों पानी चलाने होते हैं तो हमें दोनों वाटर की नोब ऑन करनी होती है। तो इसे कहते हैं सेंट्रल होल बेसिन मिक्सर। ये सिंगल हैंडल में भी आते हैं जिसमें हमें सिर्फ एक ऑपरेशन चलाना होता है, और डबल में भी आते हैं। इसके बाद आता है सिंक कॉक। सिंक कॉक जो होते हैं वो हमारे किचन में यूज़ होते हैं सिंक के ऊपर। ये भी एक कॉक है, तो सिंगल फ्लो का इसमें पानी आता है। जैसे आप यहाँ पे ग्रैब डोर के अलग अलग मॉडल देख रहे हैं, ये सारे सिंक कॉक हैं। सिंक कॉक के बाद आता है हमारा sink mixer. Sink mixer kitchen में यूज़ होने वाला एक कॉमन Faucet है। इसमें आप देख सकते हैं इसमें दो नॉब होती हैं, एक हॉट वाटर के लिए, एक कोल्ड वाटर के लिए। तो सिंक मिक्सचर जैसे कहीं पे लग जाता है हॉट एंड कोल्ड वाटर के लिए, उसके साथ सिंक कॉक लगाते हैं हम लोग फ्रेश वाटर के लिए। ये किचन में यूज़ होते हैं सिंक मिक्सचर और सिंक कॉक। ये बाथरूम में यूज़ होने वाला एल बैंड वाल मिक्सचर है। अगर बाथरूम में हमें मिक्सचर लगाना है तो वहाँ पे हम ये यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम लोग ये ठंडा और गर्म पानी के लिए हैंडल है और ये बीच में डाइवर्टर नोब होती है जो एक बार आपका स्पाउट चलाने के लिए यूज़ होती है और एक बार ऊपर शावर के लिए पानी डाइवर्ट करता है। इसको कहते हैं L band wall mixture. Wall mixture ये वाल मिक्सचर इस पर ऊपर को एल बैंड नहीं है, इसमें हम ऊपर वाला शावर नहीं चला सकते। इसमें हमने ये क्लच लगा रखी है और इसमें हैंड शावर यूज़ होता है। तो इसको टेलीफोनिक वॉल मिक्सचर भी कहते हैं और हैंड शावर के प्रोविज़न वाला वॉल मिक्सचर भी कहते हैं।
ये टू वे bib cock है, इसमें आप देख सकते हैं दो प्रोविज़न है, एक ऊपर है एक नीचे है, एक का आउटलेट ये है, एक का आउटलेट ये है। जैसे अगर कहीं पे हमें पॉइंट सिंगल है लेकिन कनेक्शन दो देने होते हैं, वहाँ पे हम इसका यूज़ करते हैं। इसके बाद आता है बेसिन मिक्सर। ये वॉश बेसिन पे यूज़ होने वाला टैप है, ये मिक्सर है और ये सिंगल लीवर है। इसमें हम लोग एक सिंगल हैंडल से ही हॉट एंड कोल्ड वाटर का यूज़ कर सकते हैं। ये वॉश बेसिन पे लगती है, इसे कहते हैं सिंगल लीवर बेसिन मिक्सर। ये जंबो बेसिन मिक्सर है। अगर कहीं पे हमारा वॉश बेसिन जो है वो टेबल टॉप है या ऊँची हाइट का है तो वहाँ पे हम लोग इस लंबाई में ऊंचाई ज़्यादा होती है, इसकी हाइट ज़्यादा होती है, इसको जंबो बेसिन मिक्सर कहते हैं, single lever basin mixer jumbo. ये डाइवर्टर है, डाइवर्टर में बॉडी अंदर होती है और इसके अपर पार्ट बाहर होते हैं। ये इसका सिंगल लीवर हैंडल है मिक्सर का और ये डाइवर्टर की नोब है। इससे अगर आपको शावर और स्पाउट जो भी चलाना है ये इस हिसाब से एडजस्ट होगा। इसको स्पाउट कहते हैं। स्पाउट दो टाइप के आते हैं, एक टिपटॉन स्पाउट आता है, एक प्लेन स्पाउट आता है। टिपटॉन स्पाउट हम लोग वहाँ पे लगाते हैं जहाँ पे हमें हैंड शावर का प्रोविज़न देना होता है। अगर हमें एक हैंड शावर भी यूज़ करना है बाथरूम में तो वहाँ पे हम लोग टिपटॉन वाली शावर लगाते हैं, स्पाउट लगाते हैं। इससे ये हैंड शावर ऑन ऑफ होती है। प्लेन स्पाउट जो होती है वो ऐसी होती है, ये नॉर्मल होती है। इसमें सिर्फ ऊपर जो शावर चलता है उसका प्रोविज़न होता है और नीचे स्पाउट का प्रोविज़न होता है। ये concealed single lever basin mixer है, इसको बेसिन डाइवर्टर भी कहते हैं। इसकी बॉडी अंदर होती है और इसका जो नोब होता है और अपर पार्ट होता है और स्पाउट होता है वो यहाँ से ऑपरेट होता है। ये आप देख सकते हैं ग्रैब डोर की पूरी Faucet की रेंज है। आशा करते हैं कि आपको हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। Thank you very much.